सो गाइस फाइनल मोमेंट आ चुका है। जी हाँ आज मेरे पास है ये Samsung Galaxy S23 Ultra और ये है उसका Full Review. पिछले ऑलमोस्ट 25 डेज से इसको एज अ प्राइमरी स्मार्टफोन बना के यूज कर रहा हूँ एंड उसके बेस पे मैं आपके साथ अपना रियल लाइफ एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ। कैसा फोन है, सारी चीजें हम जानने वाले हैं इस वीडियो में। So hey what's up guys, my name is Zaheer and this is a full review of the Samsung Galaxy S23 Ultra. So let's begin. So guys ये फोन जो है मेरे पास एट फरवरी को आया था एंड उसी दिन मैंने इसके अंदर अपना सिम कार्ड डाल दिया है। कवर मैंने लोकल मार्केट से ले लिया था, स्क्रीन गार्ड तो मैंने लगाया नहीं। ओवरऑल तब से मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ, लगभग 25 दिन हो गए। इतना ज़्यादा मैं कोई भी फ़ोन को as a primary phone use नहीं करता हूँ, एज अ सेकेंडरी फ़ोन कुछ दिन यूज़ करता हूँ, क्योंकि दूसरे फ़ोन भी हमको टेस्टिंग करने रहते हैं और पता नहीं क्यों थोड़ा सा ऐसा इरिटेटिंग सा लगने लगता है जब बग्स वगैरह आते हैं। इतना अच्छा स्मूथ एक्सपीरियंस नहीं रहता ना, तो फिर बार बार फ़ोन स्विच करने का मन करता है, स्मूदर एक्सपीरियंस की तरफ जाता है। लेकिन ये फ़ोन में ऐसा हुआ है फर्स्ट टाइम कि भाई मेरा मन नहीं कर रहा है इसको छोड़ के जाने का, लिटरली। मतलब इतना स्मूथ एक्सपीरियंस, इतना अच्छा एक्सपीरियंस मेरे को इसके अंदर मिला। हम अपना रिव्यू जो है वो स्टार्ट करते हैं बिल्ड क्वालिटी एंड डिजाइन से। तो यहाँ पर कोई बोलने की मुझे जरूरत नहीं है, जो इसकी बिल्ड क्वालिटी है वो पूरी आर्मर एल्यूमिनियम में बनी हुई है, जो साइड का पूरा फ्रेम है, पीछे ग्लास है, आगे ग्लास है, दोनों भी गोरिल्ला ग्लास विक्टस 2 है। भाई glass is glass and glass can break, जैसे जेरी भैया ने कहा है। तो इसके ऊपर चुपचाप कवर लगा लोगे तो ज्यादा बेटर है। अगर आपको बिना कवर के भी यूज करना है तो भी कोई शिकायत नहीं आ रही मुझे। क्यों मालूम है? क्योंकि जो इसका जो साइड का एज है, आप लोग यहाँ पर देख रहे हो, ये हल्का सा फ्लैट कर दिया गया है, जिसकी वजह से ना जो ग्रिप है वो बहुत अच्छी बैठती है, तो हाथ में से गिरता नहीं है फोन। इसका जो वेट है वो 234 ग्राम का है। उसके बावजूद भाई आप इसको जब हाथ में यूज करोगे तो आपको इतना ज्यादा हैवी नहीं फील होगा। इतना अच्छा इन लोगों ने वेट बैलेंस किया है। जो इसकी थिकनेस है, कर्व की वजह से थोड़ा सा पतला फील होता है, लेकिन एक्चुअली में 8.9 मिलीमीटर की थिकनेस है। IP68 की रेटिंग है, मतलब अगर इसके ऊपर पानी वगैरह गिरता है कुछ नहीं होता है। काफी मजबूत फोन है, जैसे सैमसंग का सबसे latest and greatest flagship phone है, तो आपको शिकायत नहीं होने वाली भाई। सुपर्ब बिल्ड क्वालिटी है। जब लुक्स की बात करूं तो S22 Ultra के ही जैसा लुक्स यहाँ पर हमको देखने को मिलता है, वही पी टाइप का डिजाइन है। मेरे को ये डिजाइन बहुत ज्यादा अच्छा लगता है। ये I think note 20 series के अंदर फर्स्ट टाइम ये वाला डिजाइन इंट्रोड्यूस हुआ था, तभी मेरे को बहुत पसंद आ गया था। उसके अंदर ब्रॉन्ज कलर आया था। इवन फ्रंट साइड से जो ये आपको डिजाइन देखने को मिल रहा है, एज टू एज डिस्प्ले आपको देखने को मिलता है। साइड में जो हल्की सी कर्व स्क्रीन देखने को मिलती है, ऊपर छोटा सा बिंदी देखने को मिलता है। बहुत ही बेहतरीन लुक देता है ये फोन ओवरऑल। मतलब लुक के मामले में तो कोई शिकायत नहीं भाई, बहुत सुपर्ब है, काफी फ्यूचरिस्टिक दिखता है। लेकिन अगर आप side by side S22 Ultra से कंपेयर करते हो तो बहुत मेजर डिफरेंस नहीं देखने को मिलेगा। अगर आप बहुत ध्यान से देखोगे तो जो कैमरा मॉड्यूल है वो थोड़े से बड़े हैं और जो कर्व है वो थोड़ा सा कम है, एंड ये जो साइड का फ्रेम है ये थोड़ा सा चपटा है कंपेयर टू that curved, एकदम complete curved panel of that S22 Ultra। बाकी उसके अलावा डिजाइन के मामले में ऐसा मेजर चेंजेस मेरे को देखने को नहीं मिला, लेकिन वो चीज अच्छी है because internals पे बहुत सारी चीजें यहाँ पर चेंज की गई हैं। डिस्प्ले है भाई ये 6.8 इंच का 2K dynamic AMOLED display है भाई, बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट लेवल डिस्प्ले है। इसका रिफ्रेश रेट जो है ना कम ज्यादा होता है, जिसकी वजह से क्या होता है एकदम हमेशा एकदम पीक पे नहीं रहता 120 हर्ट्ज पे, तो इसकी वजह से बैटरी काफी सेव होती है। एंड ये मैं एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट बोलने जा रहा हूं, लेकिन दुनिया में इससे अच्छा स्मार्टफोन डिस्प्ले कोई भी नहीं है। डेफिनेटली मैं बोलूंगा कि जो अभी लेटेस्ट फ्लैगशिप्स आए हैं एंड्रॉइड के भी, वो ये लेवल तक पहुँचते हैं, लेकिन उसके भी बाद सबसे टॉप पे ये है, इसके नीचे ही सारे हैं। मतलब इतना तगड़ा डिस्प्ले, इतना ब्यूटीफुल डिस्प्ले है ना। आप ब्राइटनेस की बात करो, 1750 निट्स की ब्राइटनेस देखने को मिलती है। मैंने लास्ट ईयर जब S22 Ultra use किया था, उसके अंदर क्या इशू होता था कि थोड़े ही देर में फोन हल्का सा गर्म होने के बाद जो डिस्प्ले की ब्राइटनेस है वो कम हो जाती थी धूप में। इसमें वो इशू बिल्कुल भी फील नहीं हुआ मेरे को। सैमसंग के बड़े स्क्रीन वाला फोन आता है ना, तो मैं सैमसंग के ही फोन के अंदर मूवीज या टीवी सीरीज देखना प्रेफर करता हूँ, बिकॉज इसके कलर्स, इसका जो डिस्प्ले का क्वालिटी होता है वो सबसे बेस्ट होता है। तो भाई डिस्प्ले के मामले में इसका कोई हाथ नहीं पकड़ सकता, एकदम सुपर्ब है। अच्छा, डिस्प्ले के बाद परफॉर्मेंस की बात करूं तो यहीं पे तो भाई मतलब सैमसंग ने सीधा होम रन हिट किया है। इसके अंदर हमको Snapdragon 8 जनरेशन 2 देखने को मिलता है, वो भी मेड फॉर Galaxy, थोड़ा सा ओवरक्लॉक्ड वर्जन है। ये जो प्रोसेसर है ना, ये टीएसएमसी के 4 नैनोमीटर पर बना हुआ प्रोसेसर है भाई। भाई बहुत तगड़े बेंचमार्क रिजल्ट आते हैं, लाइक 12 लाख का एंटूटू स्कोर आया है। उसके बाद जो गीक बेंच है वो भी इतनी तगड़ी गीक बेंच स्कोर देखने को मिल जाती है। उसके बाद जो यूएफएस 4.0 स्टोरेज, उसकी स्पीड देख लो, जो सीपीयू थ्रॉटलिंग टेस्ट किया उसमें भी देखो इसने कितना ज्यादा अच्छा ग्रीन ग्राफ मेंटेन किया है, जो मेरे को काफी अच्छा लगा। मतलब जो प्रोसेसर है, जो कूलिंग है, उसका इतना अच्छा इन लोगों ने मिश्रण बनाया है, इतना अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है कि आपको अंडर क्लॉकिंग या फिर बार बार प्रोसेसर का जो परफॉर्मेंस है वो कम होना नहीं देखने को मिलता है due to cooling issues. Cooling भी तगड़ी है, प्लस जो प्रोसेसर है वो बहुत ज्यादा एफिशिएंट है, बहुत ज्यादा पावरफुल है और बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज किया हुआ है प्रोसेसर है। तो भाई इसकी वजह से जो इस फोन का परफॉर्मेंस आपको डेली टास्क में मिलता है ना, वो बहुत ही ज्यादा नेक्स्ट लेवल है। लाइक आप कोई भी ऐप ओपन करो, कोई भी ऐप क्लोज करो, आपको एकदम रफ्तार वाली फीलिंग आएगी। आप ऐसा फील करोगे कि हाँ भाई कोई आप फ्लैगशिप फोन चला रहे हो। हर एक एप्लीकेशन एकदम फास्ट फास्ट खुलती है, आपको कहीं से भी स्लो फील नहीं होगा, जैसे आप लोग यहाँ पर देख पा रहे हो। एंड इसके अंदर जो रैम मैनेजमेंट है वो भी वर्ल्ड क्लास है भाई। इवन इसको मैंने स्पीड टेस्ट किया था आईफोन 14 प्रो के साथ में, आईफोन 14 प्रो को भी बीट कर देता है जो डेली परफॉर्मेंस है उसके अंदर। गेमिंग की बात करूं तो यहाँ पर गेमिंग भी बहुत तगड़ा इंप्रूव किया हुआ है, बहुत अच्छी एफपीएस मेंटेन कर देता है। जेंशिन इंपैक्ट जैसे गेम खेलो भाई, बहुत बेहतरीन चलता है ये फोन। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि भाई गेमिंग डिवाइस एक डेडिकेटेड गेमिंग फोन जो होता है वो लेवल की गेमिंग कराता है, लेकिन आपको गेमिंग में कभी कोई शिकायत नहीं आएगी भाई। आईफोन 14 प्रो मैक्स जो है वो लेवल की गेमिंग करवा दे रहा है। मतलब पहले ऐसा जाना जाता था कि सैमसंग के फोन गेमिंग के लिए उतने अच्छे नहीं होते, लेकिन ये चीज यहाँ पर चेंज हो गई है। ये फोन गेमिंग के लिए भी काफी ज्यादा अच्छा है। बाकी भाई 120 हर्ट्ज जो इसका है उसकी स्मूथनेस भी एकदम चुम्मेश्वरी है, कहीं से भी मेरे को ऐसा स्लो फील नहीं होता है। मैं 6-7 दिन में ही दुनिया भर के बग्स नोटिस कर देता हूँ बहुत सारे स्मार्टफोन्स के अंदर। 25 दिन के अंदर इस फोन के अंदर मैंने एक भी बग नोटिस नहीं किया यूट्यूब एप्लीकेशन के अलावा। यूट्यूब एप्लीकेशन में जब प्रीमियम खोलो तो कभी छोटा हो जाता है, कभी बड़ा हो जाता है, वो थोड़ा सा इशू है। उसके अलावा मैंने एक भी बग नोटिस नहीं किया, जो बहुत ही ज्यादा माइंड ब्लोइंग चीज है भाई। I am really really impressed जो इन लोग ने सॉफ्टवेयर को ऑप्टिमाइज किया है। बाय द वे एंड्रॉइड 13 के साथ में आता है, वन you आई 5.1 स्किन के साथ में, और जो इसकी स्किन है भाई बहुत ज्यादा बेहतरीन है, बहुत सारे फीचर्स है और बहुत ज्यादा ऑप्टिमाइज्ड है। सबसे बड़ी चीज एक्सपीरियंस होती है ना भाई, जो ये फोन को यूज करने का एक्सपीरियंस है वो एकदम लाजवाब है। मतलब आपको कहीं पे भी कुछ बग्स नहीं नोटिस होगा, आपको सारी चीजें जैसी प्रॉमिस की गई है वैसी तरीके से काम करते हुए मिलेगी। वो जो एक्सपीरियंस होता है ना यूज़ करने का, यूजर एक्सपीरियंस में थोड़ा सा चार चाँद लगा देता है। इसकी वजह से ये फोन को यूज करने में मेरे को बड़ा मजा आया। प्लस सैमसंग ने बोला है कि चार साल के मेजर सॉफ्टवेयर अपडेट हमको देखने को मिलेंगे एंड पांच साल के सिक्योरिटी अपडेट्स देखने को मिलेंगे, तो उसमें भी कोई प्रॉब्लम मेरे को देखने को नहीं मिली। एंड इसके अंदर जो फीचर्स आते हैं भाई, गुड लॉक सुपर्ब है भाई, गुड लॉक। इवन जो ये सैमसंग पे है ये तो भाई मतलब नेक्स्ट लेवल चीज है। सारी चीजें मैं यहाँ पर स्टोर कर सकता हूँ एकदम इजीली। और ये तो इतना खतरनाक है ना, जो पीओएस मशीन होती है, ये लगाऊंगा अपना अंगूठा, पीओएस मशीन जो होती है उसके ऊपर टैप कर दूंगा, मेरे को कार्ड कैरी करने की भी जरूरत नहीं है। पहले एमएसटी भी आता था, जो स्वाइप करने वाला मशीन आता था उसके ऊपर भी टैप करके हो जाता था, लेकिन कुछ साल पहले सैमसंग ने अपने फोन में से एमएसटी का फीचर निकाल लिया। अब सब जगह एनएफसी चलने लगा है तो एमएसटी की भी जरूरत पड़ती नहीं उतनी ज्यादा, ऑलमोस्ट सारे मशीन के ऊपर ये काम करता है भाई, मेरे को जबरदस्त लगा सैमसंग पे तो भाई चुम्मेश्वरी है। अच्छा, उसके बाद अगर बात करूं कैमरास की तो भाई I am in love with this cameras भाई। आई डोंट थिंक सो कि इससे अच्छे कैमरा वाला फोन आज की डेट में एग्जिस्ट करता है, पूरे वर्ल्ड में बात कर रहा हूं, क्योंकि इवन मैंने एकदम डिटेल्ड कैमरा कंपैरिजन किया था आईफोन के साथ में एंड उसको भी बीट कर दे रहा है फोटोग्राफी में। एंड बहुत सारे लोग बोलते हैं भाई वो जो हंड्रेड एक्स जूम है वो गिमिक है, इतना कुछ काम नहीं आता। भाई बहुत काम आता है। अभी आज सुबह का ही है, मैंने एक रील देखा था कि भाई जूम करके पेमेंट कर रहा था, वो क्यूआर स्कैन कर रहा था, सेम चीज मैंने करा है। देखो मैं इधर स्क्रीन रिकॉर्डिंग भी कर लिया था मैंने, ये ओपन किया, कितना दूर रखा हुआ है, जूम किया, देखो जूम करके तुरंत उसने ले लिया। बहुत ज्यादा नेक्स्ट लेवल है, मतलब मजा आ जाता है। कैमरास के मामले में भाई इससे बेटर कोई भी डिवाइस नहीं है। बहुत ही तगड़ी फोटोज लेता है। जब डे लाइट की बात करूँ तो एकदम सुपर फोटो लेता है। मैं राइड वगैरह पे जाते रहता हूँ तो बाइक राइड पे जाते के टाइम पे जैसे आप लोग देख रहे हो क्या ही बेहतरीन फोटोज लेता है भाई। खाने वाने की फोटोज तो एकदम मजा आता है। इवन लो लाइट के अंदर भी बहुत जबरदस्त फोटोज लेता है ये फोन। जो अल्ट्रा वाइड कैमरा है इससे better I don't think so ultra wide camera भी एग्जिस्ट करता है अभी मार्केट के अंदर। लो लाइट के अंदर भी एकदम लाजवाब अल्ट्रा वाइड फोटोज लेता है ये phone. Even front facing camera जो है ये 12 मेगापिक्सल का है। अब मैंने सोचा था कि भाई 12 मेगापिक्सल है, लास्ट ईयर 40 मेगापिक्सल था, लेकिन इन लोगों ने सेंसर बड़ा कर दिया है, इसकी वजह से जो इसका फ्रंट फेसिंग कैमरा भी है वो भी बहुत ज्यादा बेहतरीन है। ओवरऑल जो कैमरा सेटअप है एकदम सुपर्ब है, आपको कोई भी शिकायत नहीं आएगी। वर्ल्ड का one of the best camera phone है। और वीडियोग्राफी की बात करूं तो यहां पर भी आईफोन और ये ऑलमोस्ट सेम क्वालिटी में, अभी भी एक्सपोजर जो एडजस्टमेंट वगैरह है ना वो हल्का सा आईफोन में बेटर है। अगर आप बहुत ज्यादा वीडियोग्राफी में रहते हो, जैसे हम लोग का काम ही है वीडियोग्राफी दिन भर करना, तो हम लोग को समझ में आता है, मेजर लोगों को नहीं समझ में आता, बल्कि मेजोरिटी लोगों को सैमसंग के कलर ज्यादा प्रेफरेंस लगता है, सैमसंग के कलर ज्यादा पंची लगते हैं, ज्यादा अच्छे लगते हैं। तो वो आपका पर्सनल प्रेफरेंस है, आपको कैसे टाइप का कलर्स पसंद आता है। कैमरास की कितनी भी तारीफ करो कम है। बात करूं बैटरी लाइफ की तो यहाँ पर बहुत बड़ी शिकायत थी मुझे लास्ट ईयर S22 Ultra से, वो चीज यहाँ पर फिक्स हो चुकी है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर हमको Snapdragon 8 जनरेशन 2 देखने को मिलता है। जो 8 जेन 2 है बहुत ही ज्यादा एफिशिएंट है। दूसरी बात जो उसका डिस्प्ले है वो भी बहुत ज्यादा एफिशिएंट है। तीसरी बात इन लोगों ने जो सॉफ्टवेयर है उसको बहुत अच्छे से ऑप्टिमाइज किया है, इसकी वजह से इसकी बैटरी लाइफ एकदम किलर है। जब आप फर्स्ट डे लोगे ना तो उधर लिख के आएगा कि ये आपके यूजर पैटर्न को रीड कर रहा है। इधर मैं अगर आपको दिखाऊं, डे वन पे जब मैंने लिया तो पांच घंटा चालीस मिनट की बैटरी लाइफ मिली मेरे को, स्क्रीन ऑन टाइम मिला। सेकंड डे पे पांच घंटा सत्ताईस मिनट, फिर उसके बाद छह घंटा ऑलमोस्ट हो गया, फिर छह घंटा पचास मिनट, फिर उसके बाद सात घंटा पचास मिनट, फिर आठ घंटा, फिर सात घंटा अठारह minute, seven hour twelve minutes, six hour six minutes, फिर eight hour one minute, six hour twenty seven minutes, eight hour twenty minutes, सात से आठ घंटे का स्क्रीन ऑन टाइम मेरे यूसेज में मिलता है, जो कि बहुत तगड़ा है। मतलब मेरा मेजोरिटी यूसेज वाईफाई पे होता है। थर्टी परसेंट आप लोग समझ लो कि मैं 5G यूज करता हूँ एंड सेवेंटी परसेंट मैं वाईफाई पे यूज करता हूँ, तो इसकी वजह से मेरे को थोड़ा सा स्क्रीन ऑन टाइम ज्यादा मिलता है, लेकिन फिर भी बहुत ही ज्यादा तगड़ी बैटरी लाइफ है। आप लोग ईजिली एक दिन इससे निकाल सकते हो। एक दिन क्या, मेरे यूसेज में मैंने डेढ़ दिन भी इसके अंदर निकाला है। बहुत ज्यादा हैवी यूज करता हूँ, एकदम फुल ब्राइटनेस पे रख के और टू के पे रख के दिल्ली 5G चलाता हूँ, नेविगेशन चलाता हूँ पूरा दिन, तो जाके ये एक दिन में उतरती है भाई, जो बहुत तगड़ी बैटरी लाइफ लगी मेरे को। तो बैटरी लाइफ के मामले में सुपर्ब है, लेकिन इसका जो फास्ट चार्जिंग है भाई, एक चार्जर नहीं मिलता, लेकिन जो इसका फास्ट चार्जिंग मिलता है पैंतालीस वोट का, मेरे पास पैंतालीस वोट का चार्जर है, आई थिंक वो नथिंग फोन का है, नथिंग का पैंतालीस वोट वाला, उससे मैंने चार्जिंग करके देखा, पीडी मस्त चार्ज करता है, एक घंटा पंद्रह मिनट, एक घंटा बारह मिनट लेता है फुल चार्ज होने में, मस्त चार्ज आता है, टेंशन नहीं है। फास्ट चार्जिंग है लेकिन बहुत ज्यादा फास्ट नहीं है। अगर आपको बहुत ज्यादा फास्ट चार्जिंग की आदत है तो आपको इस पर थोड़ा यूज होने को टाइम लगता है। मैं यूजुअली देखो, मैं सारे फोन जो अपने ना वो रात में ही चार्ज करता हूँ, तो मेरे को ऐसा कोई मेजर इशू देखने को मिला। प्लस वायरलेस चार्जिंग देखने को मिलता है, रिवर्स वायरलेस चार्जिंग देखने को मिलता है, इसके ऊपर ईयरफोन वगैरह रख के चार्ज कर सकता हूँ मैं। ओवरऑल जो बैटरी लाइफ है, जो चार्जिंग की टेक्नोलॉजी है, वो काफी अच्छी लगी मेरे को, यहाँ पर कोई शिकायत नहीं है। बात करूँ स्पीकर्स की, तो स्पीकर्स को भी S22 Ultra के कंपैरिजन में इंप्रूव किया है, बहुत ज्यादा तगड़ा स्पीकर बना दिया है। जो वोकल की क्लैरिटी है, और जब मूवीज वगैरह देखो तो जो वोकल एकदम अच्छे से निकल के आता है, इवन जो बेस वगैरह है, बेस और वोकल के बीच का सेपरेशन फील होता है, मतलब मस्त लगता है। आप बिना ईयरफोन के भी वीडियोस देख सकते हो, बिना ईयरफोन के भी आप मूवीज वगैरह देख सकते हो, इसके अंदर इतना तगड़ा है और काफी लाउड स्पीकर्स भी हैं। बाकी नेटवर्क वगैरह की बात करूँ तो जियो का 5G मैं यहाँ पर यूज कर रहा हूँ एंड भाई क्या ही सुपर्ब नेटवर्क है। मैंने इसके पहले भी दो तीन फोन के अंदर मैंने सिम कार्ड ये ज़्यादा डाल के चेक किया नेटवर्क वगैरह, सबसे सुपर्ब नेटवर्क मेरे को 5G का इसके अंदर ही देखने को मिला। काफी फास्ट स्पीड वगैरह भी देखने को मिली जो 5G की है, तो मस्त लगा मेरे को। कोई 5G से और कॉलिंग से कुछ शिकायत नहीं है। प्लस इसके अंदर जो सैमसंग का डायलर आता है भाई बहुत ही ज़्यादा मस्त है। पहली बात तो उसके अंदर टी नाइन डायलिंग आ जाती है, आईफोन वाले लोग बहुत बेचारों को दुख होता होगा टी नाइन डायलिंग उनके फ़ोन में नहीं है। दूसरी बात, इसके अंदर हमको ऑटो कॉल रिकॉर्डिंग का फीचर देखने को मिल जाता है, बहुत ही ज़्यादा सुपर्ब है वो चीज़। मतलब अगर आपको रिकॉर्डिंग फीचर चाहिए तो आपके पास सैमसंग ऑप्शन है एंड्रॉइड में सबसे बेस्ट। बहुत सारे फोन्स के अंदर आता था गूगल डायलर, लेकिन उसके अंदर जब कॉल रिकॉर्ड करोगे ना, अनाउंसमेंट होती है, थोड़ा सा यहाँ वहाँ से जुगाड़ करके आप अलग से डायलर इंस्टॉल कर सकते हो, लेकिन इसके अंदर सारी चीज़ें पहले से आती है जो मेरे को काफ़ी ज़बरदस्त लगी। रिसेप्शन नेटवर्क वगैरह का जो होता है वो भी बहुत सुपर्ब है, आपको कोई शिकायत नहीं आएगी। प्लस इसके अंदर हमको फिजिकल डुअल सिम कार्ड का सपोर्ट देखने को मिल जाता है, तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बात करूँ सिक्योरिटी की, तो इसके अंदर हमको जो ये फिंगरप्रिंट स्कैनर देखने को मिलता है, ये अल्ट्रासोनिक वाला है and one of the fastest है, वन ऑफ द फास्टेस्ट का दी फास्टेस्ट ही है, इससे अच्छा कुछ नहीं है। प्लस ये जो अल्ट्रासोनिक की वजह से क्या होता है, अगर आपके हाथ में थोड़ा बहुत ऑयल वगैरह लगा, आप कुछ खा रहे हो चिप्स वगैरह, हल्का सा ऑयल है या फिर तेल वगैरह है, उसके बावजूद भी ये खुल जाता है। सारे दूसरे फोन जो ऑप्टिकल फिंगरप्रिंट स्कैनर होते हैं ना, वो नहीं खुलते। ये जो अल्ट्रासोनिक है भाई बहुत सुपर तरीके से खुल जाता है, बहुत ज़बरदस्त है। और ये सैमसंग के ही फोन में मोस्टली आता है, बहुत सारे कम, बहुत कम फोन में मैंने ये देखा है। इवन जो फेस अनलॉक है इसका काफ़ी फास्ट तरीके से काम करता है, लेकिन ये सिर्फ कैमरा बेस्ड है, तो ये चीज़ आप लोग समझ लो। बाकी इसके अंदर हमको नॉक सिक्योरिटी देखने को मिल जाती है, तो आपको सिक्योरिटी के मामले में कोई टेंशन नहीं है भाई। एक डेडिकेटेड फिजिकल हार्डवेयर चिप देखने को मिलती है, जिसकी वजह से ये फोन बहुत ही ज़्यादा सेफ एंड सिक्योर हो जाता है उस मामले में भी। अब आप लोग बोलोगे कि भाई इतनी ज़्यादा तारीफ क्यों कर रहा है तू ये फोन की? एक्चुअली में इस बार सैमसंग ने जो फ़ोन बनाया है ना, मतलब इससे बेटर फ़ोन नहीं हो सकता। This is the king of all smartphone. मैं बोलूंगा one of the most perfect smartphone that you can buy right now. अगर आपके पास पैसा है बिंदास खरीद लो, इससे अच्छा फ़ोन कोई नहीं हो सकता। लेकिन ऐसा नहीं है कि सब कुछ परफेक्ट है, कुछ छोटे मोटे कॉन्स है, मतलब बहुत सिली कॉन्स है। आप बोलोगे क्या ये चीज़ बता रहे हो, जैसे इसके अंदर बहुत ज़्यादा फास्ट चार्जिंग नहीं है। जैसे अगर आपको वन ट्वेंटी वॉट फास्ट चार्जिंग की आदत है तो इसके अंदर सिर्फ फोर्टी फाइव वॉट की चार्जिंग है। प्लस इसके अंदर बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं मिलता, वो एक कॉन है। हाँ, एक कॉन मेरे को इसके अंदर देखने को मिला जो है इसका शटर स्पीड। जैसे अगर मैं आईफोन से कंपेयर करता हूँ तो इसकी शटर स्पीड कंपैरेटिवली थोड़ी स्लो है। तो आप अगर फटाफट फोटो लोगे ना, जैसे अभी देखो मैं यहाँ पर फटाफट फोटो लेता हूँ तो थोड़ा बहुत ब्लर होने के चांस है। देखो कैसा ब्लर हो गया, देखो। तो ये थोड़ा सा फास्ट होता है ना अगर शटर स्पीड, तो बहुत ज़बरदस्त होता है। अगर मैं वही चीज़ यहाँ पर आईफोन से कंपेयर करके दिखाऊँ, देखो कितना फास्ट शटर स्पीड है इसकी। तो इसमें भी ब्लर होगा, लेकिन दो दो चार फोटो ना काफ़ी शार्प है, देखो काफ़ी शार्प ये फोटो है, ये देखो हल्की सी ब्लर है, लेकिन इसकी शटर स्पीड है ना वो कंपैरेटिवली बहुत फास्ट है। इवन इसके अंदर गुड लॉक का एक ऑप्शन मेरे को देखने को मिला है यहाँ पर कैमरा असिस्टेंट के अंदर, ये क्विक टैप शटर, इसको खोलने के बाद यहाँ पर देखो अगर कैमरा स्पीड जो है स्पीड पे कर देता हूँ ना, उसके बावजूद भी इसकी शटर स्पीड थोड़ी सी स्लो है। यही एक मेरे को कॉन देखने को मिला, लेकिन ये जो बहुत सारे फ़ोन यूज़ करता है उसको समझ में आता है, नॉर्मल लोगों के लिए ये बहुत ज़्यादा फास्ट है, कोई प्रॉब्लम देखने को मिला। मतलब बहुत सारे लोगों को लग रहा होगा भाई ये कंप्लीट स्पॉन्सर्ड वीडियो है, इतनी तारीफ है तारीफ कर रहा हूँ, लेकिन सच में भाई इससे अच्छा फ़ोन आज की डेट में कोई भी नहीं हो सकता। एंड्रॉइड मार्केट में भी क्या, इवन बेटर देन आईफोन। मैंने आईफोन से भी इसका डेडिकेटेड कंपेरिजन किया है, अगर आपको वो देखना तो इधर आप लोग आई कार्ड में देख सकते हो। आपको बजट का कंसर्न नहीं है, आपको दी बेस्ट स्मार्टफोन लेना है, ये फ़ोन आंख बंद करके आप लोग ले सकते हो। Full recommendation from my side. वैसे अगर आपको ये बाय करना है तो इधर व्यू प्रोडक्ट जो है उसके ऊपर आप लोग टैप करके चेकआउट कर सकते हो। बाकी इतना ही था इस वीडियो में। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। And thank you so much for watching this video guys. Bye.